हम सिर्फ डेढ़ सौ सीट पर अगर मजबूती से लड़ जाएंगे ना, जिसमें से सवा सौ सीट भाजपा को हारना पड़ेगा। और ये इंतजार कर ले भाजपा 2025 में हारने के लिए।
विधानसभा में।
लेकिन मेरे हार में भी जीत है और जो जीते हैं अमर पासवान जी या तेजस्वी आरजेडी जीते हैं उसको बधाई देते हैं। जो समाज को बंधुआ मजदूर समझ रहा है भाजपा, वो हर समाज को विरोध करना चाहिए, क्योंकि राजनीति सेवा करने का है, ना ही कि आप मालिक बनना है।
हम्म।
और उनके जीत में हमारी सहयोग है कह सकते हैं। और हमने भी तो सपना देखा था अमर पासवान विधायक बने, तो मल्लाह निषाद हैं, श्री रामचंद्र जी को नैया पार लगाए थे और वही राम का नाम पे आप राजनीति कर रहे हैं और भला राम को पार लगाने वाले को आप छोड़ रहे हैं, तो ये हाल तो होना है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
और लालू जी की विचारधारा उस पार्टी में रहेगा तो फिर सोचा जाएगा।
हम्म।
अभी फिलहाल तो लालू जी की विचारधारा उस पार्टी में नहीं है, वहाँ तो वन मैन शो का रा, राजनीति है। भाजपा जो हमारे ज़बरदस्ती सीट पर ज़बरदस्ती उतार दिया मैदान में कैंडिडेट, घर में कब्जा करने का कोशिश कर रहा था, वो हार गए।
हम्म।
तो ये भी हमारी जीत है कि वो जो हारे हमारे मैदान में आने से।
हम्म। हम्म।
सिर्फ निषाद समाज जो है अति पिछड़ा, हमारा सिर्फ वोटर ही नहीं है, हमारा कार्यकर्ता बन गया, ये हमने पूरे बिहार को साबित कर दिया।
हम्म। हम्म।
ना पैंतीस को विधायक था कि हम पैंतीस को पंचायत में रख देंगे, ना ही मेरे पास दो तीन दर्जन मंत्री था कि उसको हम रख देते, ना ही हमारे पास मुख्यमंत्री था, ना पूर्व मुख्यमंत्री था, ना दो दो डिप्टी सीएम था कि उनको मैदान में उतार देते, ना ही हमारे पास हजारों, दुनिया का सबसे बड़ी पार्टी तो हम है नहीं, राज्य के सबसे बड़ी पार्टी तो हम है नहीं, तो हमारे पास वो सब नहीं था, हमारे पास संसाधन नहीं था।
हम्म। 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 हाँ। हाँ। हाँ।
उसके बावजूद भी हमने जमकर लड़ाई लड़ा और वहाँ पर हमने अपने वोट ला के दिखा दिए। बिहार में कुछ छुटभैया नेता है भाजपा में जिसकी अपनी कोई अस्तित्व नहीं है, खाली बोल के निकलना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने दिल्ली में गलत फीडबैक दिया, गलत बात बयानबाजी किया, दिल्ली में अपने आप को बताया कि मैं बब्बर शेर हूँ, मुकेश सहनी कुछ नहीं है, तो उसके कारण दिल्ली के नेता कहीं ना कहीं गुमराह हुए।
हम्म। ज़्यादा ओपनिंग वैसे हम करते हैं, लेकिन आज ओपनिंग हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारे पास एक्सक्लूसिव आदमी बैठे हुए हैं, मुकेश सहनी। मुकेश सहनी का एक तस्वीर वायरल हुआ मिठाई खाते हुए, तो हमको लगा कि भाई साहब मिठाई खा क्यों नहीं, क्योंकि ये हार गए। और तब हमको याद आया इनका कल का बयान। बयान ये था कि हमारी लड़ाई भाजपा से है, किसी से व्यक्तिगत नहीं है। क्या हो गया?
नहीं, बहुत अच्छा रहा।
हम्म।
आ, पहले तो हम कोशिश कर रहे थे जीतने का, खैर जीते नहीं, लेकिन मेरे हार में भी जीत है।
हम्म।
और जो जीते हैं अमर पासवान जी या तेजस्वी आरजेडी जीते हैं उसको बधाई देते हैं। और मजबूती से हमने लड़ा और हमने अपने कई तरह का हमारा जीत है।
हम्म।
सबसे पहले तो हम अपनी जमानत बचा लिए, वो हमारी जीत है, उसके बाद हमारे आधार वोट जो है निषाद मल्लाह का, वो वोट हम तकरीबन साढ़े सात परसेंट वोट होता है, वो लेने में हम कामयाब हो गए, उसकी वो भी हमारी जीत है।
बहुत बड़ी। हम्म। हम्म। हम्म।
भाजपा जो हमारे ज़बरदस्ती सीट पर ज़बरदस्ती उतार दिया मैदान में कैंडिडेट, घर में कब्जा करने का कोशिश कर रहा था, वो हार गए।
हम्म।
तो ये भी हमारी जीत है कि वो जो हारे हमारे मैदान में आने से।
हम्म। हम्म।
और हमने यहाँ पे तीस हज़ार वोट तकरीबन हमने साढ़े उनतीस हज़ार वोट, तीस हज़ार वोट हमने पाया है, जो अट्ठारह परसेंट वोट होता है।
हम्म।
राज्य में सरकार बनाने के लिए पैंतीस छत्तीस परसेंट वोट काफ़ी है, और राज्य में सरकार बनाना जितना वोट जरूरी है उसका आधा वोट हम अकेले हमारे अपने दम पर हमने लाया।
हम्म। हम्म।
और ये पहली बार नहीं, ये दूसरी बार हमने ये साबित किया।
इससे पहले भी हमने बोचहा उपचुनाव हम लड़ रहे थे सिमरी बख्तियारपुर पे, वहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ हमने वोट लाया था। इस बार हमने तीस हज़ार वोट लाया, चार हज़ार साढ़े चार हज़ार का बढ़ोतरी हमने किया है और दो साल में हमने अपने आधार वोट में और एग्रेसिव करवाया।
हम्म। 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 हम्म।
सिर्फ निषाद समाज जो है अति पिछड़ा, हमारा सिर्फ वोटर ही नहीं है, हमारा कार्यकर्ता बन गया।
हम्म।
ये हमने पूरे बिहार को साबित कर दिया कि हमने जो सात आठ परसेंट वोट हमारे पास कैपेसिटी है उसको अठारह परसेंट में कन्वर्ट कर देना, तो दस परसेंट हमारे कार्यकर्ता ने वोट लाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे पास तो ना पैंतीस को विधायक था कि हम पैंतीस को पंचायत में रख देंगे, ना ही मेरे पास दो तीन दर्जन मंत्री था कि उसको हम रख देते, ना ही हमारे पास मुख्यमंत्री था, ना पूर्व मुख्यमंत्री था, ना दो दो डिप्टी सीएम था कि उनको मैदान में उतार देते, ना ही हमारे पास हजारों, दुनिया का सबसे बड़ी पार्टी तो हम है नहीं, राज्य के सबसे बड़ी पार्टी तो हम है नहीं, तो हमारे पास वो सब नहीं था, हमारे पास संसाधन नहीं था।
हम्म। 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 हाँ। हाँ। हाँ।
उसके बावजूद भी हमने जमकर लड़ाई लड़ा और वहाँ पर हमने अपने वोट ला के दिखा दिए कि ये हमारा वोट है। और ये लोग अगर नॉर्मल चुनाव में जाए तो अभी अगर इसको पैंतालीस हज़ार वोट आया भारतीय जनता पार्टी को, तो ये पैंतीस हज़ार भी वोट नहीं आएगा नॉर्मल चुनाव में।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ पे तो ये अपने छल बल पैसे के दम पे जैसे भी हो पैंतालीस हज़ार वोट ले आया और हमने यहाँ पे तीस हज़ार वोट लाया।
हम्म। हम्म।
वो चार पार्टी है, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की पार्टी जेडीयू है, भाजपा है, और आ, आ, पारस जी की पार्टी है, मांझी जी की पार्टी है, चार पार्टी मिला के पैंतालीस हज़ार वोट लाया।
हम्म। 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 हम्म।
हमने अकेले अपने दम पर लड़के तीस हज़ार वोट लाया, तो जीत तो हमारी है।
हम्म। आरजेडी के लोग लिख रहे हैं शुक्रिया मुकेश सहनी।
तो उनको तो हम बधाई दे ही रहे, धन्यवाद दे ही रहे, शुक्रिया। और उनके जीत में हमारी सहयोग है कह सकते हैं। और हमने भी तो सपना देखा था अमर पासवान विधायक बने, ठीक, हमारे उनके पिताजी के देहांत होने के बाद हमने पहले बार कहा था कि हमारा कैंडिडेट अमर पासवान होगा, तो ये तो मान लीजिए कि अमर पास विजय आरजेडी के पास कैंडिडेट नहीं था, तो हमारे कैंडिडेट लेके वो जीत जीते हैं।
हाँ। हम्म, बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और हमने जिसको वो आ, कुछ नहीं समझते थे जो कैंडिडेट को, उनको मालूम था इसके नाम पे हम चुनाव नहीं जीत सकते, ऐसे कैंडिडेट को उन्होंने छोड़ दिया।
हम्म।
तो ऐसे कैंडिडेट को मैंने हाथ पकड़ के, एक राम दलित का बेटी को हमने हाथ पकड़ के और उनको मैदान में उतार दिया और उसको अठारह परसेंट वोट ला दिया, तो ये हमारी जीत है।
हम्म। सहनी समाज का एक Facebook पे ग्रुप है, उसमें एक लड़का लिखा था, हमको नाम याद नहीं है, कि हम अपना हक लेंगे और भाजपा वाले अब ये समझ जाएं कि आपको हम जीतने नहीं देंगे।
हाँ, निश्चित तौर पे बिहार में दो सौ तैंतालीस सीट है और दो सौ तैंतालीस सीट पर हम दो सौ तैंतालीस सीट की बात ना करें, हम सिर्फ डेढ़ सौ सीट पर अगर मजबूती से लड़ जाएंगे ना, जिसमें से सवा सौ सीट भाजपा को हारना पड़ेगा। और ये इंतजार कर ले भाजपा दो हज़ार पच्चीस में हारने के लिए, हाँ विधानसभा में दो हज़ार पच्चीस में हारने के लिए तैयार हो जाए।
विधानसभा में।
और रहा दो हज़ार चौबीस भी चुनाव है, अभी हमारे पास डेढ़ साल का समय है, पूरे बिहार में कैडर करेंगे, संगठन को खड़ा करेंगे और जो अभी अठारह परसेंट वोट है उसको हम चाहेंगे कि पच्चीस परसेंट पे वोट लाए, हमारे पास पावर बने।
हम्म।
और मैं मुझे उम्मीद है कि हम बहुत जल्दी ये करने में कामयाब होंगे। और पच्चीस परसेंट हमारे पास वोट होगा और एक अकेला हमारे पास ताकत होगा और हम बिहार में एक विकल्प देंगे।
सबसे बड़ा सहनी जी का जो नाम चल रहा है, सुबह से पूरा बिहार का पत्रकार खोज रहा है आपको, ये बताइए कि अब आगे क्या होगा?
आगे का तो अभी देखिए कि हमारे साथ तो लोगों ने गलत किया, छल किया। आज चौहत्तर विधायक है, तीन जोड़ के सतहत्तर विधायक कर लिए, उस सब विधायक में हमारी जीत है, हमारे सहयोग से जीते हैं।
हम्म। बिल्कुल, प्रचार करने भी गए थे आप।
आप प्रचार भी सब जगह किए, आज हम नहीं हैं तो देखिए हार गए।
हम्म।
आज 2020 में यही सीट हम 12,000 वोट से जीते थे, आज मैं उनके साथ नहीं हूँ तो 36,000 वोट से हारे हैं।
करेक्ट। <laughs> हाँ।
हम जो चीज जीते थे 12,000 से और आज मैं उनके साथ नहीं हूँ, बाकी लोग तो है ही।
हाँ। हम्म। हम्म।
एक ऑलरेडी एड ऑन कर लिया पारस जी का पार्टी, उसके बावजूद भी 12,000 से जो हम जीते थे वो 36,000 से हार गए, तीन गुना ज़्यादा वोट से हार गए।
फिर भी। हम्म।
तो ये तो अभी भाजपा को मंथन करना है, खास करके बिहार में कुछ छुटभैया नेता है भाजपा में जिसकी अपनी कोई अस्तित्व नहीं है, खाली बोल के निकलना चाहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उन्होंने दिल्ली में गलत फीडबैक दिया, गलत बात बयानबाजी किया, दिल्ली में अपने आप को बताया कि मैं बब्बर शेर हूँ, मुकेश सहनी कुछ नहीं है, तो उसके कारण दिल्ली के नेता कहीं ना कहीं गुमराह हुए।
हम्म। करेक्ट।
अभी दिल्ली के नेता से मैं आग्रह करूंगा कि ऐसे नेता के ऊपर रहिएगा तो जहां डूबना तय है।
हम्म। हम्म।
अरे भाई, हम तो मल्लाह निषाद हैं, श्री रामचंद्र जी को नैया पार लगाए थे और वही राम का नाम पे आप राजनीति कर रहे हैं और भला राम को पार लगाने वाले को आप छोड़ रहे हैं, तो ये हाल तो होना है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
हम तो जीत, हम खुश, खुशी में मिठाई बांट रहे हैं और सबको मिठाई खिला रहे हैं, आप भी मिठाई खिलाइए, दिखते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारी तो जीत है, हमारे पास खोने के लिए क्या था, हमने पाया है।
बिल्कुल। हम्म।
और आप चुनाव हारे हैं और भी छत्तीस हजार वोट से हारे हैं, इसमें तो आपको मंथन करने की जरूरी है कि छत्तीस हजार वोट से कैसे हार गए।
हम्म। एक समाज होता है भूमिहार, वो लोग लिख रहे हैं कि मुकेश सहनी को ज़्यादा धन्यवाद क्योंकि वो लोग मिलकर अमर पासवान को सपोर्ट कर रहे थे और कुछ लोग ना ना चाहते हुए या चाहते हुए भी मुकेश सहनी के साथ थे। और वो कह रहे हैं कि भाजपा का हारना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि वो लोग बंधुआ मजदूर समझ लिया है वोटर को।
निश्चित तौर पे वो हर समाज, जो समाज को बंधुआ मजदूर समझ रहा है भाजपा, वो हर समाज को विरोध करना चाहिए, क्योंकि राजनीति सेवा करने का है, ना ही कि आप मालिक बनना है।
हम्म।
तो आज कुछ भाजपा में कुछ नेता है वो अपने आप को मालिक समझ रहे हैं और ऐसे लोगों को आने वाले समय में पता चल जाएगा।
हम्म। हम्म।
ऐसे तो 2020 में हम नहीं रहते तो सत्ता से बाहर रहते और हमेशा यही बोलते हैं कि मुकेश सहनी को हमने मंत्री बनाया, मुकेश सहनी को एमएलसी हमने बनाया, क्या तुमने मेहरबानी किया?
हम्म।
अगर हम नहीं रहते तो तुम्हारे पास वो, वो चौहत्तर को विधायक नहीं होता, हम नहीं रहते तो तुम्हारे पास सरकार नहीं तुम बनाते, हम अगर एक बार लालू जी की बात मान लेते तो तुम्हारे सरकार नहीं बनता, हम ईमानदारी से तुम्हारे साथ रहा, तुम हम पे मेहरबानी कर रहे थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो यही चीज़ है, आने वाले समय में अभी वो बोले और हम आने वाले समय में संगठन और पार्टी को मजबूत करेंगे और पच्चीस हज़ार
घुस रहे थे आपके घर के अंदर तो कान में कोई बोला कि अब लालू जी की बात मान लेंगे क्या सहनी जी?
<laughs> लालू जी एक्चुअली नहीं, देखिए लालू जी अभी नहीं राजनीति में एक्टिव है, राज ला, लालू जी की पार्टी नहीं है, लालू जी की विचारधारा से वो पार्टी अभी नहीं चल रहे हैं आ, और लालू जी की विचारधारा उस पार्टी में रहेगा तो फिर सोचा जाएगा।
बता दीजिए, कुछ एक्सक्लूसिव हमको मिल जाए। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अभी फिलहाल तो लालू जी की विचारधारा उस पार्टी में नहीं है, वहाँ तो वन मैन शो का रा, राजनीति है, तो ऐसे जगह पे है जिस रोज, क्योंकि अभी मुझे किसी के पास जाने की क्या जरूरी है, मेरे पास अकेला अपने पास सत्रह परसेंट वोट अभी ताकत हमने दिखा दिया है।
हम्म हम्म।
माननीय मुख्यमंत्री जी पंद्रह साल बिहार में, तेरह चौदह साल मुख्यमंत्री रहने के बाद 2014 में उन्होंने चुनाव लड़ा था अकेले, लेफ्ट को जोड़कर अकेले लड़ा था।
हम्म। हम्म।
जब बीजेपी से और जेडीयू का लड़ाई हुआ था लोकसभा में, अकेले लड़े थे, उनके पास पंद्रह परसेंट वोट नहीं आया था।
हम्म बिल्कुल।
मतलब आप समझिए कि जो बारह तेरह साल का मुख्यमंत्री हैं, वो 2014 में लोकसभा में चुनाव लड़े थे, पंद्रह परसेंट उनके पास वोट नहीं आया, और मैंने अकेले अपने दम पर बिहार में पंद्रह परसेंट वोट ले आया, सत्रह परसेंट वोट ले आया। तो ये हमारे पास कम ताकत थोड़े है।
हम्म संघर्ष, हाँ,
हम किसी के पीछे क्यों घूमेंगे, हमारे पास लोग आएंगे, बात होगा, बातचीत होगा, समझौता होगा, आगे बढ़ेंगे। किसी के पीछे हम घूमने वाला काम कभी नहीं करेंगे।
अंतिम सवाल, संघर्ष जारी रहेगा और अभी मुकेश सहनी, आज तो चुनाव बीत गया, कल से मुकेश सहनी क्या करेंगे और उनका मुद्दा क्या है?
नहीं, मेरे साथ जो गलत हुआ है वो मैं अपने लोगों को जाके बताऊंगा, और आने वाले समय में जिस तरीके से बोचहां में हमारा समाज खड़ा है अपने पैर पे, ऑलमोस्ट पूरे बिहार में खड़ा है, उनके पास जाएंगे। जिस तरीके से हमें सरकार से बाहर किया, हमारी पार्टी तोड़े, तो इससे पूरे बिहार में निषाद आक्रोशित है। बहुत आदमी को तो आ, अच्छा नहीं लग रहा है, उनको नहीं पता है कि हमारे साथ क्या हो गया, लेकिन मैं मानता हूँ कि मेरे साथ बहुत अच्छा हुआ है। हमें बिहार में एक लीडर बनने का, काम करने का तौर तरीका सिखा रहे हैं। जो लोग जितना परेशान करेगा उतना मैं आने वाले समय में एग्रेसिव होकर करूंगा। लोग कहते हैं ना कि लोहा ज़्यादा गर्म करने से वो ज़्यादा आकार बन देता है, तो उसी तरीके से आज हमें जो लोग परेशान कर रहा उतना ही मैं अपने आने वाले समय में मजबूत होते जा रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
तो हमारे लोगों के बीच में जाएंगे, अपने वोट का वैल्यू समझाएंगे, अपने वोट को सही समय में सही तरीके से इस्तेमाल करना सिखाएंगे। और 2014 से पहले ये वोट को कोई गिनता नहीं था, आज लोगों को गिनना पड़ रहा है, और गिनना भी वो भी छोटा मोटा संख्या में नहीं, एक अठारह परसेंट वोट राज्य में मायने रखता है।
बिल्कुल। चलिए, ये मुकेश सहनी थे और आपके इन्होंने मुझे लड्डू खिलाया और इन्होंने ये कहा कि ये एक विचार की जीत है, तो आपके विचार की जीत की आपको बधाई।
आज बिहार में एक परसेंट कांग्रेस को वोट नहीं आया, ठीक है, तो मेरा अठारह परसेंट वोट आया, तो आप समझिए कि हमारी ताकत क्या है।
<laughs> ये तो बहुत जरूरी है बोलना। हाँ, बिल्कुल।
इससे पहले भी अगर देखिएगा बिहार में दो उपचुनाव हुआ था, जिसमें एलजेपी ने मजबूती से लड़ा था, जहां पे वो छः हज़ार वोट ला, नहीं ला पाए, और हमने यहाँ पे तीस हज़ार वोट ले आए।
हाँ, हाँ, हम्म। हम्म।
तो हमारी ताकत अब देखिए क्या है।
चलिए, मुकेश सहनी जी का बयान था। बाकी मिठाइयाँ बढ़ती रहनी चाहिए, इसीलिए क्योंकि राजनीति में जब बहुत सारे लोग आते हैं तो लोगों का जो ऑप्शन है वो खुलता है। सहनी जी का जो हमने कब बोचहा में कवर किया था तो वहां पे भी हमने यही बात आपको बताई थी कि देखिए जब ज़्यादा लोग आएंगे तो आपको ऑप्शन मिलेगा और आप अच्छे प्रतिनिधि को चुन पाएंगे। बाकी ये लोग खुश इसलिए हैं क्योंकि इन लोगों ने अपने आप को साबित किया है। अपने आप को साबित करना भी एक कला होता है। मेरा नाम प्रशांत राय है, लगातार हम लोग कवर कर रहे हैं बोचहा का उपचुनाव। आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।